हेलो स्टूडेंट्स, हमने अपनी लास्ट वीडियो में किया था chapter 9 structure and function of the living organisms animals, जिसमें हमने कंप्लीट चैप्टर डिफाइन किया था। और आज हम करेंगे इसका बुक वर्क। सबसे पहले है ए पार्ट में fill in the blanks. The process of breaking down of food, ऐसी प्रोसेस जिसमें फूड का ब्रेक कर देते हैं, तोड़ देते हैं छोटे छोटे पार्ट्स में, into fine and soluble particle, अच्छे और सोल्यूबल जो मिक्स हो जाए पार्टिकल्स की फॉर्म में, उसे हम क्या कहते हैं? डाइजेशन, यानी पाचन। ठीक है, क्योंकि जब हम फूड को मुंह में लेते हैं तो हम उसको क्या करते हैं, फूड को मुंह में लेते हैं तो हमारे दांत उसको क्या करते हैं, ब्रेक कर देते हैं ना छोटे छोटे पार्ट्स में। सेकंड है blood vessels that carry blood from organs to heart are called, कि वो ब्लड वेसल्स जो क्या करते हैं ऑर्गन से, ठीक है, ब्लड को कैरी करके हार्ट तक पहुंचाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं वेन्स। थर्ड है the nervous system consist of billions of dash, जो हमारा नर्वस सिस्टम बना होता है वो किससे बना होता है, बिलियंस ऑफ, काफ़ी बिलियंस ऑफ किससे बना होता है, वो हमारा काफ़ी नर्व सेल से मिलकर बना होता है, बहुत से बिलियंस ऑफ नर्व सेल से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट है हमारे पास the dash portion of the brain control the left part of the body. हमने पढ़ा था कि जो राइट पार्ट, ठीक है, जो राइट पोर्शन होता है ना ब्रेन का, वो कंट्रोल करता है left part of the body को, और जो लेफ्ट पोर्शन होता है वो राइट पार्ट ऑफ बॉडी को कंट्रोल करता है। It mean vice versa, opposite है एक दूसरे के। फिफ्थ है kidneys are dash shaped organs that help in filtering out waste product. Kidney है वो किस शेप में होती है, जो कि वेस्ट मटेरियल को, प्रोडक्ट को फिल्टर करती है। तो हमने पढ़ा था ना वो बीन की सेम होता है ना, जैसे एक सेम सुना होगा आपने खाने वाली सब्जी, ठीक है, तो वो बीन की फॉर्म में होती है किडनी। नेक्स्ट है the skin remove water and excess salt in the form of dash, कि हमारी स्किन होती है वो वाटर को रिमूव करती है और काफ़ी सॉल्टी नमकीनी होता है, किस फॉर्म में, पसीना, ठीक है, पसीना आता है तो वो पानी होता है, लिक्विड होता है, ठीक है, और क्या है, सॉल्टी होता है, तो उसको हम बोलेंगे स्वेट, ठीक है, पसीने की फॉर्म में होता है वो। नेक्स्ट है the male reproductive organ system has a pair of dash. जो मेल में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसमें जो पेयर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं टेस्टिस। हमने पढ़ा था ना कि जो मेल है उसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है टेस्टिस, और फीमेल में क्या होता है, ओवा, ठीक है, ओवरीज होता है। नेक्स्ट हम करेंगे इसका true false. Write true or false for the following statements. First one is large intestine is responsible for the digestion and absorption of food. कि जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो डाइजेशन करता है और एब्जॉर्ब करता है फूड को।
तो इसका होगा हमारे पास फॉल्स। क्यों? क्योंकि देखो लार्ज इंटेस्टाइन है जो वो वो क्या है, वो डाइजेस्ट नहीं करता, बल्कि जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है pharynx is also called the voice box. Pharynx को हम वॉइस बॉक्स कहते हैं, तो ये भी है फॉल्स। क्यों? क्योंकि लारेंक्स को बोला जाता है वॉइस बॉक्स। थर्ड है blood helps in maintaining our body temperature at a constant value, कि जो खून होता है, ठीक है, वो हमारी बॉडी के टेम्परेचर को एक कांस्टेंट वैल्यू तक मेंटेन करके रखता है। तो यस ट्रू, ये हमने पढ़ा था ब्लड के फंक्शन में। नेक्स्ट है the blood vessels which take blood away from the heart to various parts of the body are called arteries. यानी कि जो ब्लड वेसल्स, ठीक है, जिसमें जो ब्लड को ले जाता है हार्ट से, ठीक है, खून को हार्ट से ले जाता है बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक, उसे हम आर्टरीज कहते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल ट्रू है, उसे हम आर्टरीज कहते हैं, जो क्या करेगा कि जो ब्लड वेसल जो क्या करेगा, ब्लड को ले जाएगा हार्ट से, ठीक है। नेक्स्ट है kidneys filter out waste product from the blood. Kidney है जो वो फिल्टर कर देता है वेस्ट प्रोडक्ट को हमारे ब्लड से, तो ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। जो वेस्ट मटेरियल होता है हमारी बॉडी से उसको फिल्टर कौन करेगा, किडनी करेगा। नेक्स्ट अब हम करेंगे C part, tick the correct option. First one is bile is secreted by the, जो बाइल है, ठीक है, पित्त होता है, वो किससे सिक्रेट होता है? देखो सलीवरी ग्लैंड से तो सलीवा होगा, पैंक्रियाज से पैंक्रियाटिक जूस होगा, तो लीवर से क्या होता है हमारा बाइल सिक्रेट होता है, तो ऑप्शन ये होगा हमारा सही, लीवर। नेक्स्ट है हमारे पास the food taken in by the human stay for about two to three hours in the, जो फूड हम लेते हैं, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में, वो दो से तीन घंटे कहाँ पे रहता है, वो हमारे स्टमक में रहेगा दो से तीन घंटे तक। नेक्स्ट है the tubal like structure attach to the brain are known as, कि जो ट्यूब की तरह स्ट्रक्चर होती है जो हमारे ब्रेन से जुड़ी होती है उसे हम क्या कहते हैं? देखो वीन्स, वीन्स तो नहीं होगा, नर्व्स भी नहीं, ठीक है, क्योंकि अब इन्होंने ब्रेन की बात की है और हमें पता है कि जो, अ, फूड पाइप है ये तुम्हारी डाइजेशन से रिलेटेड है, नर्व्स भी नहीं होगा क्योंकि ब्रेन से अटैच, अटैच क्या होती है, वो होगी हमारी स्पाइनल कॉर्ड। नेक्स्ट है हमारे पास the organ in the human body which filters out waste product such as urea from the blood is dash, कि वो ऑर्गन जो फिल्टर कर देता है वेस्ट प्रोडक्ट के जैसे यूरिया, ठीक है, वेस्ट मटेरियल रिलीज करता है, तो वो कौन करता है, किडनी करेगा, ठीक है, वो वाटरी फॉर्म में भी हो सकता है, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में होता है या सोल्टी फॉर्म में। Next is ovaries are a part of the dash. Ovary है वो किसका पार्ट है, हमने पढ़ा था ओवरी है जो फीमेल में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, ठीक है, तो ये होगा हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट।
अब हमारा एबीसी पार्ट कंप्लीट हो चुका है और अब हम करेंगे इसका डी पार्ट, जिसमें हम पढ़ेंगे इसके क्वेश्चन आंसर। तो सबसे पहले हमारे पास डी पार्ट में है first question, answer the following questions in brief. First one is how many teeth are present in a four month old child mouth, कि एक चार महीने के बच्चे के मुंह में कितने दांत होते हैं। तो हमने पहले चैप्टर में स्टार्टिंग में ही जब हमने माउथ का टॉपिक किया था उसमें रीड किया था टीथ में कि जो बच्चे के दांत है वो सिक्स मंथ में ही मतलब हमें शो होने शुरू होते हैं, ठीक है। तो फोर मंथ में तो कोई भी टीथ नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा नो टीथ। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, where is saliva produce, saliva कहाँ प्रोड्यूस होता है, यानी लार कहाँ पे प्रोड्यूस होता है। Saliva is produced in the mouth, saliva है जो लार है वो प्रोड्यूस होता है हमारे मुंह के अंदर, ठीक है। एंड सिक्रेट कहाँ से होता है, कहाँ से रिलीज होता है ये, सलीवरी ग्लैंड्स, ठीक है, जो लार ग्रंथियाँ होती हैं वहाँ से ये रिलीज होगा। नेक्स्ट डिफाइन रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन क्या होता है, रेस्पिरेशन क्या है, it is the process of in which oxygen is taken in. तो हमारे पास ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें ऑक्सीजन को हम टेकन इन अंदर की तरफ लेते हैं and carbon dioxide is released from the body, और कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी से रिलीज करते हैं, उसे हम कहते हैं रेस्पिरेशन। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा कि हमें बताना है name the flap that shut off the wind pipe when you swallow food. हमें उस फ्लैप का नाम बताना है जो शट ऑफ बंद हो जाती है, जहाँ पे विंड पाइप से जब आप क्या है फूड को स्वेलो करते हैं, निगलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एपीग्लोटिस, ठीक है। नेक्स्ट है how many types of vessels are found in the circulatory system of human beings, कि जो ह्यूमन बींग्स में जो आ, कितने टाइप के वेसल्स होते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम में, तो हमारे पास होते हैं तीन टाइप के वेसल्स, ठीक है। जो क्या क्या है वो है हमारे पास आर्टरीज, वेन्स हो गया और कैपिलरीज, ये थ्री टाइप के हमारे पास वेसल्स होते हैं। सिक्स क्वेश्चन है हमारे पास, list down the main organs of the nervous system. हमें बताने हैं मेन ऑर्गन बत, बताने नर्वस सिस्टम के। तो main organ of the nervous system are, क्या क्या होता है नर्वस सिस्टम में, ब्रेन होता है, spinal cord, nerves and sense organ, ये सब किसके पार्ट हैं, ये हमारे हैं, ये मेन ऑर्गन है नर्वस सिस्टम की। सेवन क्वेश्चन है name the structure that protect the spinal cord. Spinal cord को कौन प्रोटेक्ट करता है, वर्टिब्रल कॉलम, ये से प्रोटेक्ट करता है। एट्थ है name the process of fusion of an egg with the sperm, कि जब क्या है कि एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है, यूनियन होता है, मिलते हैं, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। ई पार्ट में है answer the following questions. First one is what is digestion, digestion क्या होती है। स्टार्टिंग फ्रॉम द माउथ, मुंह से शुरू होकर state the various step involve in digestion, कि मुंह से लेकर जो बाकी के स्टेप जो इन्वॉल्व है डाइजेशन में वो हमें बताने हैं। तो सबसे पहले हम बताएंगे डाइजेशन।
The process of breaking down और conversion of food into very fine and soluble particles, कि ऐसी प्रोसेस जिसमें हम ब्रेकिंग डाउन, ब्रेक कर देते हैं, तोड़ देते हैं, और या तो हम उसको कन्वर्ट करते हैं, बदल देते हैं फूड को किसमें, वेरी फाइन, बहुत मतलब फाइन छोटे छोटे सोल्यूबल पार्टिकल्स में, उसे हम कहते हैं digestion. This process start from the mouth, ये प्रोसेस हमारे मुंह से शुरू होती है। And there are various steps involve in digestion, और बहुत सी स्टेप हैं कि जो हमारे मुंह से शुरू होकर क्या है, और भी इसमें काफ़ी अलग अलग स्टेप हैं, which are following as as, जो कि नीचे दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम रीड करेंगे mouth. It contains teeth, tongue and salivary glands. कि माउथ में क्या होता है, इसमें होता है टीथ, दांत होते हैं, टंग जीभ होती है, एंड सलीवरी ग्लैंड्स, ठीक है, लार ग्रंथियां होती हैं। अब देखो हमें तीनों के पार्ट्स बता दिए, अब इनका वर्क बताना हमें। टीथ क्या करता है, teeth helps us to bite off large, teeth दांत हमें मदद करता है बाइट ऑफ यानी कि तोड़ने में, लार्ज बड़े बड़े piece of food, large piece of food को बाइट करने में हेल्प करता है। टंग जीभ हमें मदद करता है इन टेस्टिंग थिंग, टेस्ट करने में थिंग को, ठीक है, किसमें मदद करेगा, क्योंकि टेस्ट बताएगा किसी चीज़ का कैसे है। And in speaking and singing, बोलने में और गाने में मदद करता है। Saliva helps to moisten, saliva मदद करता है हमें मॉइस्चन, मोस्ट मॉइस्ट करके रखेगा उसको, थोड़ी, अ, नम सा करके रखेगा, एंड सॉफ्ट करेगा फूड को, ताकि it can be easily swallowed, ताकि इसको हम आसानी से निगल सकें। नेक्स्ट है हमारे पास माउथ के बाद जो फूड जाता है फूड पाइप में जाता है। Food pipe is a muscular organ, ये एक मस्कुलर ऑर्गन है। The contraction of its muscle, जब इसकी जो मसल्स होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, सिकुड़ती हैं, इज रिस्पॉन्सिबल, तो वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो क्या करता है, वो पुशिंग द फूड, खाने को पुश कर देती है, धकेल देती है डाउन इनटू द स्टमक, पेट में नीचे की तरफ क्या कर देती है, उसे पुश कर देती है। नेक्स्ट है स्टमक यानी पेट। अब फूड पाइप से फूड जाएगा स्टमक में। इन द स्टमक, पेट में जो क्या है फूड है वो क्या होगा, get mix with the gastric juice, gastric juice के साथ क्या हो जाएगा, वो मिक्स हो जाता है, ठीक है। Secreted by the gastric gland, और आपसे भी पूछ लिया जाता है कई बार वन मार्क्स में पूछ सकते हैं कि जो गैस्ट्रिक जूस है कौन सिक्रेट करता है, तो वो करेगा gastric glands of the stomach. Gastric juice helps in the digestion of food, gastric juice मदद करता है हमें किसके डाइजेशन में, फूड खाने के डाइजेशन में भी मदद करता है। नेक्स्ट है हमारे पास liver and pancreas. Liver secretes a brownish green fluid. Liver क्या करेगा, एक ब्राउन ग्रीन कलर का एक फ्लूइड रिलीज करता है जिसे हम बाइल जूस कहते हैं।
जो पेंक्रियाज है, पेंक्रियाज क्या सिक्रेट करेगा? Pancreatic juice, pancreatic juice release करेगा, ठीक है। जो क्या कंटेन करता है, उसमें कई एंजाइम्स होते हैं जो मदद करता है हमें फूड को डाइजेस्ट करने में। अब आपका एक क्वेश्चन आपको लेंथी लग रहा है, बट इसमें हर एक पॉइंट में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इन्हीं से आपके काफ़ी सारे short M C Q, M C Qs questions भी बन जाएंगे, ठीक है। तो इनको ये मत सोचिए कि बड़ा है, जस्ट पॉइंट टू पॉइंट उसको याद रखिए। नेक्स्ट है हमारे पास स्मॉल इंटेस्टाइन। अब स्मॉल ये क्या करता है, इट एब्जॉर्ब्स न्यूट्रिएंट, ये एब्जॉर्ब करेगा न्यूट्रिएंट्स को कहाँ से, डाइजेस्टेड फूड से, and take, and takes them to all the cells, और इसको लेगा सभी सेल से, बॉडी के सभी सेल से लेगा through the blood capillaries, blood capillaries की हेल्प से। नेक्स्ट है हमारे पास लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, बड़ी आंत कहते हैं जिसे। ये किस में हेल्प करता है, absorption of water from the undigested food, undigested food को करेगा absorb, which is then pushed out as waste, जिसको हम as a waste material body से बाहर कर देते हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें हमने पूरी प्रोसेस बताई थी डाइजेशन की, माउथ से लेकर लार्ज इंटेस्टाइन तक। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है हमारा, draw a diagram of the tongue, हमें टंग का डायग्राम बताना है, and show the location of the taste buds on it, और उसमें जो टेस्ट बड्स होते हैं जिसे हमें पता चलता है उसका भी लोकेशन बतानी है। तो ये है हमारा आंसर नंबर टू जिसमें हमें टंग का डायग्राम बनाना है, उसमें टेस्ट बड भी शो करना है। तो आप जब डायग्राम बनाएंगे तो आप ऐसे ही बना लेना, ठीक है। तो यहाँ पे स्वीट ये नेम आप लिखोगे भी कि यहाँ पे हमें अलग अलग टेस्ट बड बताने हैं ना भी कि किसका टेस्ट कहाँ पे पता चलता है। जैसे ये सोल्टी है, ये सोर है, ठीक है, खट्टा है, ये कड़वे के लिए बिटर यूज़ किया, स्वीट मीठे के लिए यूज़ किया। तो इस तरह से आप इसका डायग्राम बनाइएगा। नेक्स्ट है हमारे पास question number three, explain the role of diaphragm. Diaphragm का क्या रोल होता है in the process of breathing, सांस लेने में, ठीक है। तो हमें डायफ्रागम का इसमें रोल बताना है, क्या रोल है। तो सबसे पहले है lungs can not move by themselves, कि जो लंग्स है वो खुद ही क्या है, मूव नहीं कर सकता। It is the movement of our diaphragm, ये तो डायफ्रागम की मूवमेंट होती है कि जो, जो एंड मसल्स होते हैं जो रिब्स और चेस्ट वॉल के बीच में क्या करते हैं कि जो भी हमारा, अ, डायफ्रागम होगा या जो वो भी है उसको एक्सपेंड करेगा या कॉन्ट्रैक्शन करता है ल-, लंग्स को, ठीक है। तो इस तरह से क्या है ब्रीथिंग टेक प्लेस, और इस तरह से सांस ली जाती है। लंग्स नहीं मूव करेगा, वो डायफ्रागम उसको हेल्प करता है मूवमेंट में। Question number four, give the function of the heart, हमें बताना है हार्ट का function and the blood vessels in the circulatory system. तो आंसर है हमारा फंक्शन क्या है हार्ट का, हमने पढ़ा था। The main function of the heart is to pump blood, blood को ये पंप करेगा और उस and keep it moving in the blood vessel, और उसको कहाँ पे मूव कर देगा, ब्लड वेसल्स में उसको मूव कर देगा ब्लड को।
Functions of blood vessels, blood vessels के फंक्शन बताने हैं। ब्लड वेसल्स के थ्री पार्ट पढ़े थे हमने, आर्टरीज, वीन्स एंड कैपिलरीज, ठीक है। तो इसके फंक्शन होंगे, फर्स्ट वन इज आर्टरी का फंक्शन है, it take blood away from the heart. Artery क्या करेगा, ब्लड को ले जाएगा कहाँ से, हार्ट से लेकर चला जाएगा ब्लड को बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक। वीन्स का काम क्या होता है कि ब्लड को वापस लेके आएगा हार्ट तक, ठीक है। जो अलग-अलग पार्ट्स में ब्लड जाया हो-, गया होता है ना, उसको ये वापस लेके आएगा, यानी इसका अपोजिट है ये। नेक्स्ट है capillaries, these are very fine vessels. इसमें बहुत ऐसे वेसल्स होते हैं जो कनेक्ट करते हैं आर्टरीज और वीन्स को एक दूसरे से। नेक्स्ट है हमारे पास question number five, state the function of the nervous system. हमें नर्वस सिस्टम का फंक्शन बताना है and briefly explain the role of nerves in it, और क्या रोल है नर्व्स का वो बताना है। Nervous system controls and coordinate all the activities of our body. Nervous system क्या करता है, ये कंट्रोल करता है और कोऑर्डिनेट करेगा, ठीक है। कंट्रोल करेगा और कोऑर्डिनेट का मतलब कि उनके बीच में तालमेल बना के रखेगा कि जो भी बॉडी क्या है एक्टिविटी कर रहा है। अब हमें नर्व्स के टाइप और उसके फंक्शन बताने हैं। हमें बताना nerves are of two type, two type के नर्व्स होते हैं, sensory nerves and motor nerves. तो पहला फंक्शन है function of sensory nerves, it carry message from sense organs to the brain. ये मैसेज को लेगा कहाँ से, सेंस ऑर्गन से, और उसको कहाँ तक पहुँचा देगा, ब्रेन तक, ठीक है। सेंस ऑर्गन से मैसेज को कैरी करके ब्रेन तक पहुंचाएगा। और मोटर नर्व्स का काम होता है कि जो कोई भी कमांड है, ठीक है, जो भी कमांड ब्रेन ने दी है उसको हमारी मसल्स तक पहुंचाएगा। हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है, question number six, give a brief outline of the process of excretion by the kidney in human beings. हमें कंप्लीट प्रोसेस बतानी है एक्सक्रेशन की, जो भी किडनी करता है। एक्सक्रेशन हमें पता है क्या होती है कि बॉडी से वेस्ट मटेरियल को रिलीज करना, ठीक है, तो वो किडनी करता है इसका काम। ह्यूमंस हैव टू किडनीज, दो किडनी होती है हमारी, and each kidney is supplied with blood from the renal artery. और हर किडनी क्या करती है, सप्लाई करती है किसके साथ, ब्लड के साथ। किडनी, किडनी का क्या काम होता है, फिल्टर आउट वेस्ट प्रोडक्ट। वो क्या कर देगा, फिल्टर करेगा जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको ब्लड से, ठीक है, कहीं क्योंकि ताकि वो ब्लड के साथ मिक्सअप ना हो जाए। तो क्या क्या अलग करता है, जैसे यूरिया हो गया, ठीक है, जैसे as well as salt and excess water, यानी पसीना हो गया हमारा, ठीक है, या in the form of urine, उसको किस फॉर्म में, यानी जो यूरिन होता है, टॉयलेट होता है, उसकी फॉर्म में बॉडी से उसे रिलीज कर देता है, ठीक है। कौन करेगा ये काम, ये काम करता है किडनी। तो हमारा ये चैप्टर नाइन कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। तो आप क्वेश्चन आंसर और बुक वर्क करने से पहले एक बार जो चैप्टर की जो रीडिंग हमने की थी या समझाया था, आप उसकी भी सारी वीडियोस को ज़रूर देखें। Okay, bye, thank you, have a nice day.